हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है find the angle of elevation of a 200 root three metre tower top from a point 200 metre away from its base. इस प्रकार के क्वेश्चन जो होते हैं, जो हाइट एंड डिस्टेंस के होते हैं, ये बेसिकली ये ट्रिग्नोमेट्रिक के क्वेश्चंस होते हैं जो हाइट एंड डिस्टेंस पर बेस होते हैं। तो सबसे पहले जो जो यहाँ पर गिवन है वो हम यहाँ पर लिख देंगे। जैसे इन्होंने बताया है कि 200 रूट थ्री मीटर का टावर है, तो सबसे पहले हम 200 रूट थ्री मीटर का एक टावर बना लेंगे। जैसे ये 200 रूट थ्री मीटर का हमारे पास एक टावर आ चुका है, ये हमारे पास एक टावर आ चुका है। फिर उसके बाद क्या कह रहा है देखिए, from a point 200 metre away from its base. तो इससे बेस से कितना अवे कह रहा है ये 200 मीटर क्या कह रहा है ये अवे है, ठीक है। 200 मीटर हम यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद क्या पूछा है देखिए, फ्रॉम द टॉप, तो यहाँ से यहाँ तक एक ऐसे, ठीक है। तो ये 200 मीटर यहाँ पर हो चुका है। और एंगल ऑफ एलिवेशन, अब देखिए ये जो एंगल होता है ये एंगल ऑफ क्या होता है, डिप्रेशन होता है। और ये जो एंगल होता है जो ऊपर उठता है उसे हम क्या कहते हैं, एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हैं। तो ये हमें फाइंड करना है बेसिकली, ठीक है, ये हमें बेसिकली फाइंड करना है। अब देखिए आप, ये हमारा क्या है, जैसे ये हमारा 90 डिग्री होगा, ठीक है, ये हमारा 90 डिग्री। तो देखिए दोस्तों ये एंगल जो होगा ये हमारा 90 डिग्री का होगा, क्योंकि ये ट्रिग्नोमेट्री पर बेस है ये क्वेश्चन। तो ये हमारा थीटा होगा, ये 200 मीटर्स है और ये टावर की हाइट है और ये बेस। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक फार्मूला लगा सकते हैं। देखिए थीटा के जो अपोजिट होता है ये हमारा अपोजिट साइड होता है, ठीक है, ये अपोजिट साइड होता है। थीटा के जो साथ में होता है ये देखिए ये एडजेसेंट साइड होता है, और ये 90 डिग्री के जो अपोजिट में होता है, 90 डिग्री के जो अपोजिट में होता है उसे हम हाइपोटेनियस कहते हैं। तो हम यहाँ पर कौन सा फार्मूला लगा सकते हैं, हम यहाँ पर tan थीटा का फार्मूला लगा सकते हैं, ठीक है। तो tan थीटा क्या होगा दोस्तों, opposite side upon adjacent side, opposite side upon adjacent side. तो tan थीटा देखिए क्या होगा, 200, अपोजिट साइड में कितना है 200 रूट थ्री मीटर्स है, अपॉन एडजेसेंट साइड कितना है 200 मीटर है। तो हम इन दोनों को कैंसिल करेंगे, 200 को 200 से कैंसिल करेंगे और tan theta is equal to क्या हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। और tan थीटा रूट थ्री कब होता है, जब theta is equal to 60 degree हो। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, 60 डिग्री आ जाएगा। क्वेश्चन का हमारा आंसर 60 डिग्री आ चुका है। तो देखिए जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन आए, जैसे हाइट एंड डिस्टेंस एलिवेशन का अगर आपको एंगल पूछा हो, तो सबसे पहले जो गिवन है वो लिख देंगे। जैसे हमने यहाँ पर टावर बना लिया जो हमारे पास गिवन था, फिर बेस से जो हाइट होगी वो हम लिख देंगे। अब यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन आया है तो हम ये वाला एंगल लेंगे जो ऊपर उठने वाला है। अगर एंगल ऑफ डिप्रेशन आएगा तो हम इस एंगल को कंसिडर करेंगे और जो फिर वैल्यू आएगी, जैसे हम कोई भी साइन या कॉस की वैल्यू लगाकर इसे।
आंसर निकाल लेंगे। जैसे इस क्वेश्चन में टेन की लग रही थी क्योंकि यहाँ पर एडजेसेंट साइड और अपोजिट साइड हमारे पास गिवन था और हम आसानी से उसे आंसर निकाल लेंगे। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।